आज हम बात करेंगे हमारे A to Z strategy में M letter पर M for money और इस letter के माध्यम से आप जानेंगे कि कौन सा वफल सफा है जिससे दुनिया के 5% लोग हमेशा टॉपर बने रहते हैं कौन सा वो तरीका है कौन सा वो फोरूला है जिसकी वज़य से वो हमेशा हर छेत्र में सफलता को हसिल करते ह हैं yes my dear friends my name is Narayesh Kumar Saini I am a brain train coach and I am a founder of brain train mission where I am on a mission to help 100,000 direct sellers to become a millionaire effectively in last time if you are the direct seller then click the subscribe button right now and become a part of my brain train mission community A to Z की स्टैडिशी में M हमें क्या सिखाता है और इस स्टैडिशी से हम अपने बिजनस को कैसे next level पे लेके जा सकते हैं M, mood के हिसाब से नहीं दिल से आगे बढ़िए ज्यादतर लोग mood के हिसाब से काम करते हैं इसी वज़य से वो 95% ratio में रह जाते हैं जो लोग अपने mood के हिसाब से नहीं दिल से काम करते हैं वो अपने विजनस में अपनी जॉब में एपनी अगर आप पढ़ाई कर रहे हैं तो दिल से पढ़ाई कीजिए अगर आपका दिल नहीं है तो जबरदस्ती आपको पढ़ाई करने से कोई फाइदा नहीं है क्योंकि उसका कोई भी बेनिफिट आपको नहीं मिलने वाला अगर आप एक house wife है घर का काम आप करते हैं घर की जिम्मेदारियों को नहीं भाते हैं वो आपका mood नहीं है तो आप बिल्कुल अच्छे से नहीं कर पाएंगे लेकिन जिम्मेदारी है उसको नहीं भाना पड़ेगा mood नहीं होने के बावजूद भी हमें बहुत सारे काम ऐसे होते हैं जो करने पड़ते हैं लेकिन my dear friends उस समय जब आपका mood वो काम करने का नहीं है उसके बावजूद भी मजबूरी में आपको वो काम करना पड़ रहा है तो उसके जो results आएंगे उससे आपको satisfaction नहीं मिलने वाला तो my dear friends mood के हिसाब से हमें कभी कोई काम नहीं कर रहा है हमें हमेशा किसी भी काम को करते समय अपने दिल के साथ पूरी आत्मा से पूरी तन्मयाता से उसकाम को करना है जब हमें काम करना ही है तो क्यों ना हम उसे दिल से करे जब आप अपने काम को दिल से करना शुरू करते ह तो फिर आपका mood भी बनने लग जाता है, आप उस काम को करना पसंद करने लग जाते हैं, तो आज के इस strategy में आपने शीखा कि किस तरह से 5% successful लोगों की category में हम सामिल हो सकते हैं, और उनके पास वो कौन सा गुरुमांत्र है, जिससे वो हमेशा top पर पहुंसेने के बाद top पर बने रहते हैं, उमीद करता हूं कि आप भी इस strategy को अपने business में, अपने life में लागू करेंगे, apply करेंगे, और अपनी जिंदगी में जल्दी से जल्दी सफलता को attract करेंगे, मैं आपके लिए दुआ करूँगा कि आप अपनी team के लिए role model बने और एक बहतरी roadmap बनाए अपनी मत भूलिएगा, comment करके हमें बताइए कि आज के learning आपके लिए कैसी रही, share करना मत भूलिएगा, अपनी पूरी team के साथ, be healthy, be wealthy, जैहिन, बने मातरम